नमस्कार, स्वागत है आप सबों का। कैसे हैं आप सब? तो बहुत सी शिकायत आ रही है कि आप रोज़ वीडियो नहीं डालते हो। सच है, मैं नहीं डाल रही हूँ। कोशिश करूँगी कि आगे डालूँ, पर आज ना सचमुच जब मैं बाहर गई थी तो जैसे ही पानी यहाँ पर गरज रहा है ना, मतलब ज़ोर मार, वैसे ही मेरे मन आज अशांत था, क्योंकि मैंने डिबरेट के बच्चों को देखा आज अपनी आँखों से, वो प्रोटेस्ट कर रहे थे और इस चिलचिलाती हुई धूप में सभी अठारह सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस उम्र के बच्चे थे। ये बच्चे हाथों में बैनर लिए सड़कों पर इतनी चिलचिलाती गर्मी में ना अपने हक की लड़ाई के लिए आगे बढ़ रहे थे, नारेबाजी कर रहे थे प्रिंसिपल के ख़िलाफ़, कॉलेज के ख़िलाफ़, क्योंकि वो उनका कहना था कि उनको एडमिशन के एक साल के बाद भी उनको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं दिया जा रहा है, जिसकी वजह से उनकी एग्ज़ामिनेशंस नहीं हो रहे हैं और कॉलेज ने बेसिक स्टैंडर्ड नॉर्म्स को जो है फुलफ़िल नहीं किया है, जिसकी वजह से उन कॉलेज को भी मान्यता नहीं मिल रही है। ये तो बहुत ही ज़्यादा खिलवाड़ है बच्चों की ज़िंदगी के साथ ना। और सच कहूँ तो मुझे बहुत दुख हुई, क्योंकि बच्चों के साथ ऐसी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम कहते हैं ना, आज के भवि बच्चे कल के भविष्य। अगर उनके साथ ऐसा किया जाए तो बताइए भारत का भविष्य क्या होगा। तो बहुत ही दुख लगी मुझे, बहुत उनका बताऊँ तो बहुत ही ज़्यादा चोट हुई मुझे, क्योंकि इतने सारे बच्चे हैं ना जो यहाँ पर पढ़ रहे हैं। गवर्नमेंट कॉलेज कहा जा रहा है, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कहा जा रहा है, बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं और उन्होंने चार साल का पूरा कोर्स किया हुआ है, कुछ ने एक साल का किया हुआ है, दो साल का, तीन साल का, और उसके बाद भी उनको मान्यता नहीं मिल रही है। तो उनका समय, उनका पैसा, उनकी मेहनत सब जो है वेस्ट जा रही है। बच्चे कितनी दुखी हैं। ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए, उनको न्याय मिलना चाहिए। देखिए क्या हुआ आज।